Oxford Current English Translation by Professor R K Sinha course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको 279 एक्सरसाइजेज सॉल्व करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेज सॉल्व करना चाहते हैं तो 9051378712 में संपर्क करें। इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियो के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए करते हैं Oxford Current English Translation exercise 90 of 279 translate into English. ये एडवांस लर्नर्स है, ठीक है, सेक्शन। ओके, वीडियो को पॉज करके पहले आप खुद से सेंटेंस बनाइएगा, संग संग में आंसर देते जाऊंगा, मिलाते जाइएगा। क्या आप उस लड़की से शादी करने वाले थे? Were you to marry that girl? हाँ, मैं शादी करने वाला था। Yes, I was to marry. मैं आपको उसके बारे में कहने ही वाला हूँ। I am about to say to you about her. क्या आप क्या कहने वाले हैं? What are you to say? मैं कहने वाला हूँ कि वह लड़की एमए है, जबकि आप मात्र BA. I am to say that the girl is an MA, whereas you are only a BA. ओह, यह साधारण बात है। आह, this is a simple matter. कम से कम इस कारण यह कहना गलत है कि वह मेरे लिए मैच नहीं है। At least for this reason, it is wrong to say that she is not a match for me. यह तो मेरे लिए गर्व की बात है कि मैं मात्र बीए हूँ और मुझे एक एमए पत्नी के रूप में मिलेगी। It is a matter of pride for me that I am only a BA and shall have an MA as my wife. Okay, आगे देखिए। आप कब पढ़ने, आप कब पढ़ाने वाले थे? When were you to teach? मैं नौ बजे पढ़ाने वाला था। I was to teach at nine o'clock. आप क्यों तैयार हैं? Why are you ready? मैं तैयार हूँ क्योंकि मैं जाने वाला था। I am ready because I was to go. आप कहाँ जाने वाले थे? Where were you to go? मैं बाज़ार जाने वाला था। I was to go to market. क्या कोई आने वाला है? Is someone to come? नहीं, कोई भी नहीं, कोई भी आने वाला नहीं है। No, no one is to come. मुझे एक किताब खरीदनी थी। I had to buy a book. क्या वह आने वाला नहीं रहेगा? Will he not be to come? वह आने वाला नहीं रहेगा। He will not be to come. आप कार क्यों खरीदने को थे? Why were you to buy a car? Car पुरानी थी। The car was old.
मुझे एक पुरानी गाड़ी खरीदनी थी। I had to buy an old car. पिताजी आज आने वाले थे। Father was to come today. क्या वे साड़ियाँ तुम्हारी नहीं हैं? Are those sarees not yours? क्या इस किताब के पन्ने नए नहीं हैं? Are the pages of this book not new? क्या तुम्हारे पास तुम्हारी अपनी गाड़ी नहीं है? Have you not your own car? क्या तुम एक गाड़ी रखते थे? Had you a car? तुम क्यों तैयार नहीं थे? Why were you not ready? क्या मुझे तैयार होना पड़ेगा? Shall I have to be ready? क्या आपको यह काम नहीं करना पड़ता है? Have you not to do this work? आइए कुछ नोट लिख लीजिए। स्पोकन इंग्लिश के लिए ये शॉर्ट फॉर्म प्रयोग करें। Are not short form aren't, is not isn't, was not wasn't, were not weren't, shall not shan't, will not won't, have not haven't, has not hasn't, can not can't, could not couldn't, should not shouldn't, I am am, I will I'll, I have I have, we had sorry I had I had, we are we are, we have we have, we had we had. ठीक है, आइए कुछ और शॉर्ट फॉर्म्स देख लीजिए। ही इज या ही हैज़ के जगह he apostrophe S, he had के जगह he apostrophe D, he will he'll, she will she'll, they will they'll, it will it'll.
हैव या हैज़ या हैड का शॉर्ट फॉर्म देते समय विशेष ध्यान दें। I have a pen, I had a pen, इसके बदले I have a I have a pen, I had a pen wrong है। I have eaten, I had eaten, इसके बदले I have eaten या हैड ईटन राइट है। कहने का मतलब अ पेन जो है या अ अगर रहेगा तो शॉर्ट फॉर्म यही यूज़ करना है, नॉर्मल में रखना है। स्पष्ट है कि हैव, हैज़, हैड यदि ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में हो तभी हम सब्जेक्ट के साथ शॉर्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। इस पुस्तक में अधिकतर एक्सरसाइजेस में शब्दों को रेखांकित किया गया है ताकि आप अनुवाद करते समय उस शब्द के पहले द का प्रयोग कर सकें। हो सकता है किसी किसी एक्सरसाइज में वांछित शब्द को रेखांकित नहीं भी किया गया हो। यदि उस शब्द के पहले द का प्रयोग आवश्यक है तो द का प्रयोग अवश्य करें, अन्यथा अनुवाद गलत हो जाएगा।